नमस्कार, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। तो NEET 2022 के लिए हम लोग revision करा रहे हैं। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मैंने कई सारे चैप्टर रिवाइज करवा दिए हैं। इससे पिछले वाले वीडियो में हाइड्रोकार्बन चैप्टर का revision हुआ था, लेकिन हाइड्रोकार्बन थोड़ा सा लेंथी चैप्टर है, उसमें मैंने एल्केन को मिस कर दिया था और एल्कीन, एल्काइन और बेंजीन को मैंने रिवाइज करवा दिया था। तो मैंने आपको बताया था कि मैं एल्केन का एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो आज के वीडियो में मैं एल्केन को रिवाइज कराने वाला हूं। 10 से लेकर 15 मिनट में पूरा एल्केन के इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको रिवाइज करा दूंगा। एक और चीज, एरोमेटिक कंपाउंड यानी बेंजीन के केस में मैंने एक चीज मिस कर ली थी, पहले वो चीज मैं आपको बता देता हूं, फिर उसके बाद एल्केन शुरू करते हैं। तो मुश्किल से 10-15 मिनट का वीडियो होने वाला है। तो बच्चों वहां पर एक टॉपिक रह गया था एरोमेटिसिटी। एरोमेटिसिटी किसी कंपाउंड की वो प्रॉपर्टी होती है कि वो एरोमेटिक कैरेक्टर शो करता है। तो किसी कंपाउंड को एरोमेटिक होने के लिए तीन कंडीशन फुलफिल करनी पड़ती है। पहला, वो प्लेनर हो, दूसरा complete delocalisation of pi electron हो, और तीसरा इट फॉलो हकेल रूल। तो हकेल रूल होता है four N plus two pi electron rule. तो अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल होती है तभी जाके वो एरोमेटिक होगा, अदरवाइज वो या तो वो एंटी एरोमेटिक होगा या नॉन एरोमेटिक होगा। तो बच्चों एक चीज आपको ध्यान रखनी है, यहां पर जो एन का मतलब होता है वो होता है नंबर ऑफ रिंग। ठीक, अगर मैं ट्रायंगल बनाऊं तो ट्रायंगल के लिए एन की वैल्यू जीरो होती है। कितनी होती है बच्चों? जीरो होती है। और बाकी जो हमारे पास चार कार्बन की रिंग होती है, पांच कार्बन की रिंग होती है, छह कार्बन की रिंग होती है, इनके लिए जो एन की वैल्यू होती है वो होती है वन। और अगर मैं इस तरह की रिंग की बात करूं नेप्थलीन, तो बच्चों इसके लिए एन की वैल्यू होती है टू। तो एन की वैल्यू मैं इस तरह से कैलकुलेट करूंगा। दूसरी चीज आ, कि कितने पाई इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो बच्चों आपको ध्यान रखना है कि जो कंपाउंड एरोमेटिक होगा उसके पास इस तरह के पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, या तो दो होंगे, या तो छह होंगे, या तो दस होंगे, या तो चौदह होंगे। अगर ये पाई इलेक्ट्रॉन आता है, ये नंबर आता है, तब जाके वो एरोमेटिक होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बेंजीन की बात करूं तो बेंजीन के अंदर तीन पाई बॉन्ड होते हैं, तीन पाई बॉन्ड होते हैं तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं? छह पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अगर इस फॉर्मूले में मैं इसको रखने की कोशिश करूं तो यहां पर एक हो जाएगा, तो चार एकम चार और दो छह, तो ये भी छह पाई इलेक्ट्रॉन आ रहा है, यानी हकेल रूल को फॉलो कर रहा है, है ना। तो नेप्थलीन की बात करूं तो बच्चों नेप्थलीन में जो है पांच पाई इलेक्ट्रॉन होते, पांच पाई बॉन्ड होते हैं, तो दस पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दस पाई इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पर एन इक्वल टू टू हो जाएगा, चार दूनी आठ और दो दस हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको पता करना है इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बेसिस पर, नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन के बेसिस पर कि वो एरोमेटिक होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो क्लियर हो गया कि एरोमेटिसिटी को हमें किस तरह से कैलकुलेट करना है और कैसे पता करोगे कि कौन सा कंपाउंड एरोमेटिक होगा, कौन सा कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होगा। अच्छा, एक और चीज, जो भी एरोमेटिक कंपाउंड होगा उसका हर कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज होना ही चाहिए। क्लियर? तो ये कंडीशन आपको देखनी है। चलो अब बात करते हैं एल्केन। एल्केन यानी carbon carbon single bond alkanes, ठीक। तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की अगर मैं बात करूं तो यहां पर जो बॉन्ड एंगल होता है वो होता है 109.5। तो ज्योमेट्री बनेगी टेट्राहेड्रल, कौन सी बनेगी? टेट्राहेड्रल, और हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3, और कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ होती है 154 पिकोमीटर, इतनी होती है। क्लियर? तो ये सिंगल बॉन्ड के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन होती है। दूसरी, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, किस तरह से बनाओगे? तीन तरीके हैं बनाने के। एक, पहला फ्रॉम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, यानी डबल बॉन्ड से और ट्रिपल बॉन्ड से। तो बच्चों ये हमारे पास देखो एक डबल बॉन्ड कंटेनिंग कंपाउंड है और इधर मैंने रखा है ट्रिपल बॉन्ड कंटेनिंग कंपाउंड। तो हम क्या करेंगे बच्चों, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को रिड्यूस करेंगे with the help of metal और हाइड्रोजन। तो अगर हम यहां पर मेटल जैसे पीटी, पीडी और निकल और साथ में हाइड्रोजन करते हैं तो ये जो डबल बॉन्ड है it convert into single bond. Clear? यहां पर भी सेम कंडीशन बनेगी, मेटल प्लस हाइड्रोजन। तो मेटल तीन हम यूज करते हैं। क्लियर? अच्छा, तो ये मेथड हो गया हमारे पास पहला मेथड। दूसरा मेथड है बच्चों from alkyl halide. Alkyl halide, तो जो एल्काइल हैलाइड होते हैं उनको हम जनरली बोलते हैं आर और एक्स, और बच्चों हमें बनाना है आर और एच, तो इसका मतलब एक्स को निकालना पड़ेगा और हाइड्रोजन लगाना पड़ेगा। तो यहां पर भी हम रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं, यानी रिडक्शन करते हैं, और वो रिड्यूसिंग एजेंट है Z N plus H C L. तो जेड एन और एच सी एल आपस में मिलकर हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, जो कि एल्किल हैलाइड को हाइड्रोकार्बन में चेंज कर देती है। ठीक। तीसरा मेथड है फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड। तो कार्बोक्सिलिक एसिड से हम दो तरह से एल्केन बना सकते हैं। तीसरा है फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक, तो बच्चों देखो, एक तो कार्बोक्सिलिक एसिड हमारे पास है ये, और आपको बनाना है आर और एच। तो बच्चों यहां पर हम करेंगे डीकार्बोक्सिलेशन। तो डीकार्बोक्सिलेशन के लिए आपको जरूरत पड़ेगी सोडा लाइम। तो NaOH और CaO को हम बोलते हैं सोडा लाइम। तो CO2 निकल जाएगा और एल्केन आपको मिल जाएगी। तो यहां पर जो CO2 होता है वो कार्बोनेट की फॉर्म में अलग हो जाता है। क्लियर? तो बच्चों इस केस में जो कार्बन है वो कम हो जा रहे हैं प्रोडक्ट में as compare to reactant. This is called decarboxylation या कार्बन डाउन रिएक्शन। ठीक, अच्छा, ये पहला मेथड हो गया। दूसरा मेथड है कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस। कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस, तो इलेक्ट्रोलाइसिस हम किसका करते हैं? कार्बोक्सिलिक एसिड का करते हैं। तो यहां पे हम लेंगे इस तरह का कोई कार्बोक्सिलिक एसिड और साथ में होगा बच्चों यहां पर वाटर, और इधर हम करेंगे आ, ये क्या नाम इसका, इलेक्ट्रोलाइसिस, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस। तो यहां पर अब जो है आर और आर इस तरह का कंपाउंड मिल जाएगा हमें, और प्लस CO2 gas निकलती है और प्लस H2 और साथ में जो है NaOH बनता है। तो यहां पर हम जो है हाँ वाटर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों जो हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है वो एल्केन में कन्वर्ट हो जाता है। अब जब इलेक्ट्रोलाइसिस होता है तो एनोड और कैथोड पर रिएक्शन पूछी जाती है। तो जो एल्केन हमें मिलती है वो एनोड पर मिलती है, और जो अच्छा ये H2 नहीं होता, H2 gas होती है, सॉरी है ना, H2 gas. तो H2 gas है वो हमें कैथोड पर प्राप्त होती है। और बच्चों साथ में जो NaOH है वो इस पूरी रिएक्शन को बेसिक बनाता है। तो एक्चुअल में जो है बेसिक सॉल्यूशन हमें प्राप्त होता है, ठीक है बच्चों। अच्छा, यहां पे आप बोलोगे कि यहां पे NaOH कहां से आया, तो एक्चुअल में जो कार्बोक्सिलिक एसिड होता है उसका हम सोडियम सॉल्ट यूज करते हैं, तब जाके हमें NaOH मिलता है। तो ये एक बेसिक रिएक्शन है। अच्छा, एक और चीज बच्चों, इस रिएक्शन के थ्रू हम एक कार्बन का एल्केन नहीं बना सकते, मिनिमम दो कार्बन का एल्केन बनता है। तो जो भी यहां पर आर लोगे वो डबल हो जाएगा, क्लियर। तो ये हो गया मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। अच्छा, इसके बाद आती है फिजिकल प्रॉपर्टी। तो बच्चों फिजिकल प्रॉपर्टी में मैं काफी बार डिस्कस कर चुका हूं, एक बार मैं आपको ब्रीफली कर देता हूं। There are two type of physical property, एक बॉइलिंग पॉइंट और दूसरा वाटर सॉल्युबिलिटी। तो अगर मैं वाटर सॉल्युबिलिटी की बात करूं तो जितने भी हाइड्रोकार्बन है ये प्योरली नॉन पोलर है और वाटर पोलर है, इसलिए इनकी वाटर सॉल्युबिलिटी ना के बराबर होती है, क्लियर। और दूसरी बात है कि नॉन पोलर होने की वजह से हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी नहीं बनाते हैं, तो वाटर सॉल्युबिलिटी नहीं होती। बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं तो बच्चों जैसे जैसे कार्बन बढ़ेगा मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है, तो मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है तो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स भी बढ़ता है, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, ठीक। दूसरी चीज, अगर ब्रांचिंग बढ़ती है तो बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। अगर सिमिलर नंबर ऑफ कार्बन है और एक में ज्यादा ब्रांच है एक में कम ब्रांच है, जिसका ब्रांचिंग कम होगी, जो स्ट्रेट चेन होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा as compare to branched chain hydrocarbon. Clear हो गया, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टी में पहली रिएक्शन है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन।
सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, है ना। तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, रिप्लेसमेंट होता है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, हमारे पास एक हाइड्रोकार्बन है और Cl2 रखेंगे और H2 रखेंगे। तो बच्चों क्या होगा, इस तरह से एक हैलोजन हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा। तो इसी तरह से जब तक इसके पास हाइड्रोजन है, हैलोजन इसके साथ रिएक्शन करते रहेंगे और जो है इस तरह से हैलोजन ऐड होते रहेंगे और हाइड्रो, हाइड्रोजन निकलते रहेंगे। That is called substitution reaction. ठीक, तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में हम लोग यूज करते हैं हैलोजन का। तो हैलोजन तीन तरह के होते हैं, F two C L two B R, sorry चार तरह के, F two C L two B R two and I two. तो बच्चों इनका अगर मैं रेट ऑफ रिएक्शन देखूं तो सबसे ज्यादा रिएक्शन इस जो रेट ऑफ रिएक्शन का ऑर्डर है वो इस तरह होगा, एफ टू सबसे ज्यादा और आई टू सबसे कम। तो एफ टू की जो रिएक्शन होती है वो सबसे ज्यादा वायलेंट होती है, बहुत एनर्जी इसमें निकलती है, इसीलिए जो है बहुत फास्ट रिएक्शन होती है। और जो आई टू की रिएक्शन होती है वो एकदम स्लो रिएक्शन होती है और रिवर्सिबल, रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। तो रिवर्सिबल रिएक्शन क्यों होती है? अगर मैं, अ, R H plus I two, ठीक है, तो यहां पर एच आई बनता है प्लस आर आई बनता है। तो जब हम आई टू से किसी हाइड्रोकार्बन की रिएक्शन कराते हैं तो एच आई बनता है, H I is a reducing agent. तो ये क्या करेगा, आर आई को दोबारा से आर एच में रिड्यूस कर देगा। तो अगर हमें इसको केवल एक ही डायरेक्शन में ले जाना है तो जो है हमें कुछ कंपाउंड जैसे H N O three and H I O three इनकी प्रेजेंस में रिएक्शन करनी पड़ती है। तो ये क्या करते हैं बच्चों, एच आई को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, आई टू में कन्वर्ट करते हैं। तो आई टू फिर जो है आर आई को वापस, अ, आई टू में कन्वर्ट नहीं कर पाता है। क्लियर? तो ये हमारे पास रेट ऑफ रिएक्शन का ऑर्डर हुआ हैलोजन के लिए। तो अगर एल्केन हो, है ना, आपके पास दो टाइप की एल्केन है, एक में ब्रांचिंग है, एक में ब्रांचिंग नहीं है। तो बच्चों एल्केन का ऑर्डर होगा tertiary, secondary and primary. More branching alkane जो होगी वो जल्दी रिएक्शन करेगी और जो स्ट्रेट चेन एल्केन होंगी उसकी रिएक्शन स्लो होती है। ठीक, अच्छा एक और चीज, जो हमारे पास ये जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है इसको हमने हैलोजिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। क्या रिएक्शन बोलते हैं बच्चों? Halogenation reaction. और जो हैलोजिनेशन रिएक्शन है वो किस मैकेनिज्म को फॉलो करती है? It follow free radical mechanism. कौन सी? Free radical mechanism. और बच्चों फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में तीन स्टेप होते हैं, एक होता है इनिशिएशन, एक होता है इनिशिएशन, दूसरा होता है प्रोपागेशन और तीसरा होता है टर्मिनेशन, है ना। ठीक, अच्छा इनिशिएशन में क्या होता है बच्चों कि सबसे पहले एक फ्रेश मॉलिक्यूल या एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल, आ, फ्री रेडिकल में जनरेट होता था। प्रोपोगेशन में क्या होता है कि जो फ्री रेडिकल है वो एक फ्रेश मॉलिक्यूल पर अटैक करेगा और इस तरह से इस तरह से एक फ्री रेडिकल बनाएगा, ठीक। और टर्मिनेशन में क्या होता है कि दो फ्री रेडिकल आपस में कनेक्ट होके एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल बना देंगे। तो टर्मिनेशन और इनिशिएशन एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, जबकि प्रोपागेशन में दोनों तरफ एक फ्री रेडिकल आपको देखने को मिलेगा। तो ये तीन स्टेप फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में होते हैं। क्लियर हो गया? चलो, तो इस पर कई काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसी कंसेप्ट को आपको इस्तेमाल करके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अब दूसरी केमिकल रिएक्शन है कंबशन रिएक्शन। कंबशन, कंबशन का मतलब होता है रिएक्शन विद ऑक्सीजन, ठीक है बच्चों। तो जो कंबशन रिएक्शन है वो तीन टाइप की होती है। एक ऐसी कंबशन रिएक्शन है जिसमें ऑक्सीजन की एम्पल सप्लाई होती है, एम्पल मतलब पर्याप्त सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन। दूसरी एक ऐसी रिएक्शन होती है जिसमें लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन होता है, और तीसरी वो रिएक्शन होती है जिसमें ऑक्सीजन के साथ कैटालिस्ट का यूज होता है। तो तीनों केस में हाइड्रोकार्बन अलग अलग प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक। तो अगर आपके पास कोई हाइड्रोकार्बन और वो O2 के साथ रिएक्शन कर रहा हो तो वो हमेशा CO2 and H2O में कन्वर्ट हो जाएगा। जितने कार्बन है वो NCO2 N plus one HO2 में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी CO2 and H2O बनाएगा। अगर ज़्यादा सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन का हम यूज करते हैं, जैसे हमारे LPG में होता है, जैसे CNG में होता है। लेकिन बच्चों अगर लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन हो तो जो हाइड्रोकार्बन है वो कार्बन ब्लैक बनाएगा, कार्बन ब्लैक, सिंगल कार्बन बनाएगा, और इसका यूज जो है प्रिंटर की इंक बनाने में काम आता है। लेकिन अगर कोई हाइड्रोकार्बन कैटालिस्ट की प्रेजेंस में ऑक्सीडाइज होता है तो अलग-अलग तरह के कंपाउंड आपको देखने को मिलेंगे, ठीक। अब देखो यहां पर अगर हम copper and K M N O four catalyst का यूज करते हैं, K M N O four is oxidising agent, copper is a catalyst, तब ऑक्सीडेशन करते हैं तो बच्चों हमें यहां पर अल्कोहल देखने को मिलेंगे, ठीक। दूसरा, अगर हम यहां पर जो है मॉलिब्डेनम ऑक्साइड का यूज करते हैं एज ए कैटलिस्ट तो हमें यहां पर एल्डिहाइड कंपाउंड की फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। और तीसरा, अगर हम यहां पर manganese oxide M N two C H three C double O, अच्छा C H three C double O का टू है ना, manganese acetate, manganese acetate as a catalyst का यूज करते हैं तो बच्चों हमें यहां पर जो है कार्बोक्सिलिक एसिड देखने को मिलेंगे। तो कैटलिस्ट की प्रेजेंस में ऑर्गेनिक कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है, लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कार्बन ब्लैक बनता है, और पर्याप्त ऑक्सीजन हो तो CO2 and H2 में हाइड्रोकार्बन कन्वर्ट हो जाता है। तो ये बच्चों कंबशन रिएक्शन है। अच्छा, कई बार ये भी पूछा जाता है कि किसी पर्टिकुलर एल्किन के कंबशन से कितने H2 और कितने O2 बनेंगे। तो कंबशन का एक फॉर्मूला होता है, देखो C N H two N plus one plus three Three N plus one by two का ये ओ टू, इतने ओ टू मॉलिक्यूल चाहिए होते हैं और बनेंगे कितने, एन सी ओ टू बनेंगे और N plus one H two O बनेंगे। तो बच्चों इस फॉर्मूला से आप सब चीजें पता कर सकते हो, कितने एच टू ओ बनेंगे, कितने सी ओ टू बनेंगे, कितने ओ टू की जरूरत पड़ेगी और कितने, कौन सी आपके पास एल्केन है। ठीक है, तो एन का मतलब क्या हो बच्चों, नंबर ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन क्या होते हैं, डबल हो जाते हैं। ठीक है, H two N plus two होता है, हाँ H two N plus two. ठीक है, तो क्लियर हो गया, ये हमारे पास कंबशन का फॉर्मूला हो गया। उसके बाद आती है बारी एरोमेटाइजेशन। एरोमेटाइजेशन, एरोमेटाइजेशन, एरोमेटाइजेशन का मतलब होता है एक एलिफेटिक कंपाउंड एक एरोमेटिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है। तो जैसे हमारे पास नॉर्मल हेक्सेन है, एक दो तीन चार पाँच छह, और बच्चों ये जो नॉर्मल हेक्सेन है वो कन्वर्ट हो जाती है बेंजीन में। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एरोमेटाइजेशन। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि कौन से कैटालिस्ट एरोमेटाइजेशन करते हैं, तो कुछ ऑक्साइड होते हैं, जैसे होते हैं C R two O three chromium oxide, M N two O three, sorry M O two O three है मॉलिब्डेनम ऑक्साइड, तीसरा होता है ए एल टू ओ थ्री और चौथा होता है वी टू ओ फाइव। तो इन पांच ऑक्साइड में से किसी एक की मदद से एक एलिफेटिक कंपाउंड एक एरोमेटिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक, अच्छा, उसके बाद आती है बारी आइसोमेराइजेशन। आइसोमेराइजेशन, तो आइसोमेराइजेशन कौन करता है, A L C L three करता है। तो एक जो चेन है एक दो तीन चार पांच, वो जो है A L C L three की प्रेजेंस में आइसोमर बना लेंगे। आइसोमर बना लेंगे मतलब इस तरह से ब्रांचिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। तो एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन इधर भी है, पांच कार्बन इधर, ये नॉर्मल पेंटेन है, ये आइसोपेंटेन है। ठीक है, समझ में आई बात। चलो, तो ये हो गया हमारे पास काफी सारी रिएक्शन। लास्ट में एक और रिएक्शन आती है पायरोलाइसिस। पायरोलाइसिस, पायरोलाइसिस, पायरोलाइसिस का मतलब होता है क्रैकिंग यानी टूटना। तो जब किसी हाइड्रोकार्बन को हाई टेम्परेचर पर विदाउट ऑक्सीजन रखा जाता है तो वो टेम्परेचर क्या करता है, हायर एल्केन को लोअर एल्केन और एल्कीन में कन्वर्ट कर देता है। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं पायरोलाइसिस। लेकिन ध्यान रखना बच्चों, पायरोलाइसिस में टेम्परेचर ज्यादा होता है लेकिन ऑक्सीजन का यूज नहीं होता है, इसीलिए वो टूट जाता है। क्लियर? कितना टाइम हो गया? 18 मिनट, काफी ज्यादा हो गया। अब लास्ट इसमें है बच्चों कन्फॉर आइसोमर या कन्फॉर्मर। तो बच्चों जो एल्केन होती है वो कई तरह के कन्फॉर्मर बनाती है, उसमें से तीन कन्फॉर्मर मेन है। तो अगर मैं एथेन के कन्फॉर्मर की बात करूं, C S three N C S three, तो इस तरह कुछ एथेन का कन्फॉर्मर होगा। देखो एक ये कार्बन हुआ, दिस सर्कल रिप्रेजेंट कार्बन और दिस डॉट रिप्रेजेंट कार्बन। तो इस डॉट से जो है तीन एच कनेक्ट है और इस सर्कल से भी तीन एच कनेक्ट है। तो एक कंडीशन ऐसी बनेगी जहां पर एच और एच के बीच में मैक्सिमम एंगल होगा, इस कार्बन के एच के बीच में और दूसरे कार्बन के एच के बीच में मैक्सिमम एंगल बन रहा है। दूसरी कंडीशन ऐसी बनेगी जहां पर एंगल मिनिमम होगा। देखो एक तो ये हो गया और एक कंडीशन ऐसी हो गई, ये देखो। तो ये जो एंगल है ना, इस एंगल को हम बोलते हैं डाईहाइड्रल एंगल। क्या बोलेंगे बच्चों? Dihedral angle. और डाईहेड्रल एंगल जो है इस कंडीशन के लिए जीरो होता है। अच्छा, theta equal to zero degree, और इस कंडीशन में ये डाईहेड्रल एंगल 60 डिग्री होता है, थीटा इक्वल टू 60 डिग्री। ठीक, अब इन दोनों, अ, कन्फॉर्मर को बोलते क्या है? तो बच्चों इस कन्फॉर्मर को हम बोलेंगे स्टैगर्ड और इस कन्फॉर्मर को हम बोलेंगे एक्लिप्स्ड, एक्लिप्स्ड। ठीक है, तो स्टैगर्ड में डाईहेड्रल एंगल 60 डिग्री और यहां पर डाईहेड्रल एंगल 0 डिग्री। तो बच्चों देखो, अगर मैं दोनों की स्टेबिलिटी और एनर्जी का कंपैरिजन करूं तो जो स्टैगर्ड फॉर्म है इट इज मोस्ट स्टेबल और इट इज लेस स्टेबल। ठीक है, रीजन क्या है? हाइड्रोजन जितना पास पास होंगे उतना ज्यादा रिपल्शन होगा, रिपल्शन एनर्जी को बढ़ाता है, स्टेबिलिटी को कम करता है। तो more energy, more repulsion, less stability. दूर दूर है तो less repulsion, less energy and more stability. Clear? तो ये हो गया हमारे पास। अच्छा, एक और चीज, अगर इन दोनों के बीच कई सारे और कन्फॉर्मर पॉसिबल है, क्योंकि देखो एंगल कितना है 60 एंड 0, और 60 और 0 के बीच में infinite number of conformer possible होते हैं, 55 हो सकता है, 45, 41, 43, 50, जो भी हो सकता है ना। तो इसके बीच के जितने भी कन्फॉर्मर होंगे उनको हम बोलेंगे स्क्यू, स्क्यू या gauche, G A U C H E, gauche. ठीक, तो स्क्यू एंड गॉश स्टैगर्ड और इक्लिप्स के बीच की कंडीशन होगी। अब ये जो कन्फॉर्मर है ना, एक दूसरे में आसानी से चेंज हो सकते हैं, इसलिए इनको हम आइसोलेट नहीं कर सकते क्योंकि इनके बीच एनर्जी गैप कम होता है। तो जो रूम की जो थर्मल एनर्जी है ना, वो एक कन्फॉर्मर को दूसरे कन्फॉर्मर में आसानी से चेंज कर सकती है। लेकिन ये जो कन्फॉर्मर है वो एक लेस स्टेबल है, यानी most stable and least stable conformer मैंने आपके सामने रखे। तो इन दोनों के बीच जो, अ, एनर्जी गैप है वो सबसे ज्यादा होता है। तो बच्चों वो होता है 12.5 किलो जूल पर मोल, और इसको हम बोलते हैं टॉर्सेनल, टॉर्सेनल, एन ओ, हाँ, टॉर्सेनल स्ट्रेन, क्या बोलते हैं, टॉर्सेनल स्ट्रेन, ठीक है, या, अ, टॉर्सेनल बैरियर। तो ये कन्फॉर्मर का ओवरव्यू मैंने आपको बता दिया, क्लियर। तो चलो एल्किन को हम यहीं पर समाप्त करते हैं और नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे, अ, जीओसी पर, क्लियर। चलो।